जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 और 6 जुलाई 2021 के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे और इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होंगे, क्या योग बनेगा और ग्रह आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेंगे, जानेंगे आपके कैरियर, व्यापार, व्यवसाय, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन सभी के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर दें और बराबर में जो घंटी का बटन है उसे दबा दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचेगा आप तक सबसे पहले। दोस्तों जानते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, क्या नक्षत्र होगा और कौन से योग बनेंगे। बात करते हैं सबसे पहले इन दो दिनों के पंचांग के बारे में। 5 जुलाई 2021 कृष्ण पक्ष का सोमवार का दिन होगा। एकादशी तिथि रात दस बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगी, फिर द्वादशी तिथि शुरू हो जाएगी। धृति योग दोपहर एक बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा, फिर शूल योग शुरू हो जाएगा। भरणी नक्षत्र दोपहर बारह बजकर बारह मिनट तक रहेगा, इसके बाद कृत्तिका नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव मिथुन राशि में विराजमान होंगे और चंद्रदेव शाम छह बजकर उनसठ मिनट तक मेष राशि में विराजमान होंगे। इसके बाद वृषभ राशि में गोचर कर जाएंगे। आज का राहु काल का समय सुबह सात बजकर बारह मिनट से सुबह आठ बजकर छप्पन मिनट तक रहेगा और अभिजीत मुहूर्त यानी शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। बात करें 6 जुलाई 2021 की तो कृष्ण पक्ष का मंगलवार का दिन होगा। द्वादशी तिथि अगले दिन सुबह एक बजकर पाँच मिनट तक रहेगी, फिर त्रयोदशी तिथि शुरू हो जाएगी। शूल योग दोपहर दो बजकर चौंतीस मिनट तक रहेगा, इसके बाद गढ़ योग शुरू हो जाएगा। कृतिका नक्षत्र दोपहर तीन बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगा, इसके बाद रोहिणी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सूर्यदेव मिथुन राशि में विराजमान होंगे और चंद्रदेव वृषभ राशि में विराजमान होंगे। राहुकाल का समय दोपहर तीन बजकर चौवन मिनट से शाम पाँच बजकर अड़तीस मिनट तक रहेगा और अभिजीत मुहूर्त यानी शुभ समय सुबह ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। और दोस्तों 5 और 6 जुलाई को चंद्रमा आपकी राशि के पंचम और षष्ठम भाव में विराजमान होंगे और ये जो दो दिन होंगे विशेष महत्वपूर्ण होंगे। 5 जुलाई यानी योगिनी एकादशी का व्रत होगा जो भगवान विष्णु को समर्पित होता है। इस दिन विधि विधान से पूजा करने से भगवान विष्णु खुश होते हैं, कष्टों से मुक्ति देते हैं और जीवन में आ रही समस्याओं को दूर करते हैं।
और 6 जुलाई गज केसरी योग, त्रिपुष्कर योग और सर्वार्थ सिद्धि योग, तीन योगों का निर्माण हो रहा है। गज केसरी योग के बनने से आपको गज के समान शक्ति और धन की प्राप्ति होगी। सभी सुखों को भोगने वाले होंगे, नई ऊंचाइयाँ छुएंगे, वाद विवाद और भाषण कला में निपुण होंगे और आपकी इस योग में महत्वाकांक्षाएँ अवश्य पूरी होंगी और अपनी सूझबूझ से और साहस से कार्य क्षेत्र में अच्छे फल की प्राप्ति करेंगे। धन संबंधी सब, सभी परेशानियाँ दूर होंगी और धन संपत्ति में बढ़ोतरी होगी। संतान का सुख भी प्राप्त होगा और सर्वार्थ सिद्धि योग अपने आप में सिद्ध मुहूर्त होता है। सभी कुयोगों को समाप्त करने की शक्ति इस योग में होती है। इस योग में की गए कार्य बिना किसी व्यवधान के पूर्ण होते हैं। रोका हुआ धन वापस होता है और मन वांछित यानी इच्छित फल की प्राप्ति होती है। बात करें त्रिपुष्कर योग योग की, तो इस योग में तीन गुना फल की प्राप्ति होती है और इस योग में प्रॉपर्टी में निवेश करना, सोना चांदी खरीदना, मकान, दुकान, वाहन खरीदना शुभ माना जाता है। त्रिपुष्कर योग में बाहर से कर्जा लेने से बचना चाहिए। और बात करें चंद्रमा की स्थिति की, तो जब चंद्रमा आपके पंचम भाव में होंगे तो पंचम भाव में स्थित चंद्रमा के परिणाम में सूर्य, केतु और चंद्रमा का प्रभाव रहेगा। तो इस दौरान आप सही तरीके से पैसा कमाने की कोशिश करेंगे, कभी भी कोई गलत तरीका नहीं अपनाएँगे। इस दौरान सरकार से आपको सम्मान और सहयोग की प्राप्ति होगी। चंद्रमा के पंचम भाव में होने से आपका सर्वत्र गुणगान होगा, समाज में अच्छी पहचान मिलेगी, मान सम्मान बढ़ेगा। दान पुण्य के कार्यों में आप सहभागिता निभाएँगे और समाज के लोग आपसे प्रसन्न होंगे। इस दौरान सभी सुखों को भोगने वाले होंगे। मित्रों का भी पूरा सहयोग प्राप्त होगा, मित्रों से मधुर संबंध होंगे। आपकी स्मरण शक्ति अच्छी होगी, यानी इस राशि के छात्रों को विशेष फल की प्राप्ति होगी। आप सत्य बोलने वाले होंगे और सदैव प्रसन्न रहेंगे। अपनी मेहनत लगन के बल पर सब कुछ हासिल करना चाहेंगे और शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों को अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। जीवन साथी का सहयोग मिलेगा और दाम्पत्य जीवन मधुर होगा। इस दौरान अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा, अभद्र भाषा का प्रयोग करने से बचना होगा, अन्यथा नई मुसीबतों को निमंत्रण देंगे आप, तो थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी। और जब चंद्रमा आपके छठे भाव में होगा तो यह भाव बुध और केतु से प्रभावित होता है। इस घर में स्थित चंद्रमा आपको शिक्षा में कुछ बाधाएँ दे सकता है, यानी अपनी शैक्षिक उपलब्धियों का लाभ उठाने के लिए आपको अधिक मेहनत करनी पड़ेगी। यहाँ आपको किसी के लड़ाई झगड़े या बहस से दूर रहना होगा। माता के साथ संबंध सामान्य होंगे और माता जी के स्वास्थ्य पर ध्यान रखना होगा। इस दौरान आप कुछ मानसिक तौर पर परेशान होंगे, मन में अशांति होगी और इस दौरान इस राशि के जो लोग नौकरी करते हैं वो नौकरी में बदलाव की कोशिश करेंगे, लेकिन इस दौरान अचानक कोई निर्णय ना लें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। नौकरी ना बदलें तो भी आपके लिए अच्छा होगा। इस दौरान आपके अंदर एक अद्भुत शक्ति ऐसी होगी कि आप अपने शत्रुओं की पहचान बड़े आसानी से कर लेंगे, जिससे आप पहले से सतर्क हो सकते हैं। इस राशि के जो लोग मेडिकल से संबंधित कोई कार्य करते हैं, डॉक्टर हैं, नर्स हैं, उन्हें मान सम्मान की प्राप्ति होगी, यश की प्राप्ति होगी और अच्छा धन कमाने में भी कामयाब होंगे। समाज की सेवा करेंगे और समाज के लोग आपकी प्रशंसा भी करेंगे। जब चंद्रमा षष्ठम भाव में होता है तो व्यक्ति बाहर के पैसे लेने से बचता है। किसी कार्य को करने के लिए केवल अपने आप पर विश्वास रखता है। इस दौरान पेट से संबंधित कोई आपको परेशानी हो सकती है, आ, पेट में जलन, अपचन हो सकती है, तो बाहर का तला भुना खाने से बचना होगा और अपने व्यायाम और योगा पर ध्यान देना होगा, जिससे कि आपका स्वास्थ्य अच्छा रहे। इस राशि के लोगों को अच्छे फल प्राप्त करने के लिए सुबह स्नान आदि करने के बाद सूर्य को अर्घ दें तो अच्छे फल की प्राप्ति होगी। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक अवश्य।